Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं फिर हाजिर हो गई हूँ आपके लिए बहुत ही यूज़फुल किचन tips लेकर। आज की हमारी टिप्स बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली हैं, तो वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। वीडियो अगर ज़रा भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही साथ अपने फैमिली फ्रेंड में ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलिए बिना देरी करते हुए आज की फर्स्ट टिप शुरू कर लेते हैं। आज की जो मेरी फर्स्ट टिप है वो है लहसुन को लेकर। लहसुन छीलना ना सबसे ज़्यादा मुश्किल वाला काम लगता है, क्योंकि एक तो टाइम बहुत लेता है। तो मैं आज आपको बहुत सिंपल ट्रिक बता रही हूँ जिससे ना तो टाइम लगेगा और आपका ढेरों लहसुन बहुत आसानी से छिल जाएगा। तो आपने क्या करना है, जो भी आपने जितना लहसुन छीलना है ना वो आप इस तरह कोई भी ग्रेट मतलब विस्कर हो या फिर कोई बड़े जाली वाली जो छन्नी होती है वो ले लीजिए और उसको लेकर ना आप अपने गैस को कर दीजिए ऑन और गैस पर इसे थोड़ी देर के लिए गर्म कर लीजिए। जलाना नहीं है, हल्का सा गर्म करना है। और कोशिश कीजिए इसको साथ ही साथ थोड़ा हिलाते जाइए जिससे ना इसके अंदर तक हीट जाएगी, जिससे इसके छिलके बहुत ईजिली जो है छूट जाएंगे। आपको ना बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। अच्छा, जो रूट वाला पार्ट है ना वहाँ पर थोड़ा ज़्यादा देर गर्म करके रखिएगा। इस तरीके से जब आप करेंगे ना तो ये लहसुन बहुत बहुत ईजिली छूट मतलब छिल जाता है। तो जैसे ही हल्का सा ठंडा हो उसे आप उसे इसमें से निकाल लीजिए। जाली हल्की सी ठंडी हो जानी चाहिए, हाथ मत जला लीजिएगा। और उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना है, बस आप अपने हाथों और हथेलियों की मदद से इस तरह से आप इसे रगड़ते जाइए। आप देखेंगे कि आपका जो पूरा लहसुन है ना वो बस हाथों के रगड़ने भर से ही पूरा छिल जाता है। तो ये बहुत छोटी सी टिप है लेकिन बहुत काम की है, एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो इस तरह से जितना भी आपको लहसुन छीलना हो बस आप उसे हथेली और हाथ की मदद से ना अच्छे से रगड़ते जाइए और रगड़ते रगड़ते आप देखेंगे पूरा छिलका जो है ना वो लहसुन का निकलता जा रहा है। आपको कोई ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। तो है ना कमाल की टिप। इस तरह से आपको जब भी ज़्यादा लहसुन छीलना हो या थोड़ा लहसुन छीलना हो आप इस टिप को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगी। इसी के साथ बढ़ते हैं चलिए नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप है मेरी, जब भी हम कोई चीज़ उबालते हैं या फिर गर्म करते हैं तो ज़्यादातर हम लोग प्लेट से ढककर करते हैं, लेकिन इसे ना उठाने के लिए हमेशा चिमटे वगैरह का इस्तेमाल करना चाहिए, क्योंकि जब इसमें से भाप निकलती है ना तो उस भाप से हम बहुत तेज़ से जल जाते हैं, जिसका जलना बहुत मुश्किल से सही होता है। तो ये तो छोटी सी टिप है। और साथ ही साथ दूसरी टिप मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जब भी हम मैक्रोनी या पास्ता वगैरह बॉईल करें तो उसमें थोड़ा सा घी और थोड़ा सा नमक ज़रूर डाल दें। और एक और टिप बताऊँगी जिससे ना कि आपको कम टाइम में ही आपका पास्ता बहुत जल्दी बॉयल हो जाएगा। तो जैसे ही आपने पास्ता डाला तुरंत उसे चला दीजिए, क्योंकि ये अगर स्टिकी हो जाता है ना तो चिपक जाता है बहुत बुरी तरह से। उसके बाद आप इसे इस तरह से मत ढकिए और ना ही आपको इस तरह से ये जो हमने चम्मच रखी है वो रखनी है। इससे क्या होता है कि इनमें ना बहुत कम गैप बचता है, जिससे कि इसमें से चीज़ें उबल के नीचे आने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो आप इसे हटा दीजिए। उसके बाद आप लीजिए चिमटा, चिमटे की ऊंचाई ज़्यादा होती है, उसके बाद इस प्लेट को रख दीजिए। उससे फिर क्या फ़ायदा होगा, आप साथ ही साथ इसे चला भी पाएंगे और आपकी जो भी इसके अंदर चीज़ पक रही है ना वो बाहर भी नहीं निकलेगी। ये सिंपल सी ट्रिक है। और पास्ता आपका जल्दी बॉयल हो जाए उसके लिए भी मैं आपके साथ एक सेकेंड ट्रिक शेयर कर रही हूँ कि जैसे ही आपको लगे आपका पास्ता ऑलमोस्ट बॉयल हो चुका है, ठीक है, तो उस टाइम पर आप उसे गैस को कर दीजिए बंद। जैसे आपको लगे कि एटी परसेंट बॉयल हो गया, ट्वेंटी परसेंट रह गया है, तो अब आपने क्या करना है, आपका ये देखिए एटी परसेंट बॉयल हो चुका है, अब ट्वेंटी परसेंट रह गया है, तो आप क्या कीजिए, गैस को कर दीजिए बंद, ठीक है। उसके बाद आप ये जो आपकी प्लेट है ना, इसे अच्छे से ढक दीजिए और ढककर इसे आप दस मिनट के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद आप इस पास्ता को बनाकर देखिएगा, पास्ता बहुत ही अच्छा बॉयल होता है और बहुत ज़्यादा सैला हो जाता है, मतलब उसकी क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। देख सकते हैं पूरी तरह से हमारा जो पास्ता था अब बहुत अच्छे से उबल गया है। आपका जो ट्वेंटी परसेंट टाइम था ना वो बच गया है और जो पास्ता इतने अच्छे से उबल उबलता है ना और काफ़ी ज़्यादा इसकी क्वांटिटी भी फूल जाती है ना, तो बढ़ भी जाती है। I hope आपको मेरी ये टिप पसंद आई होगी। एक बार ज़रूर रखिएगा कि आप बॉईल करने के बाद उसे दस मिनट के लिए रेस्ट ज़रूर करने दीजिए पास्ता को, उसके बाद ही आप इसे फ्राई करके खाइएगा। इस तरह से पास्ता खाने में भी अच्छा लगता है और बच्चों की सेहत के लिए नुकसान भी नहीं करता है, क्योंकि हमने इसे पूरी तरह से बॉईल कर लिया है। अगर कम बॉईल होता है ना तो दिक्कत ज़्यादा होती है। I hope आपको मेरी ये टिप पसंद आई होगी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप है मेरी गैस को लेकर। जब भी हम गैस पे सब्जी वगैरह या कोई भी चीज़ बनाते हैं तो देखते हैं कि ऑयल बहुत ज़्यादा छटक जाता है। अब ऑयल छटक जाता है तो मतलब इसको साफ़ करने के लिए हमें एक कॉटन का कपड़ा भी चाहिए और फिर उस कपड़े को भी साफ़ करना पड़ेगा। तो क्यों ना हम ऐसा कुछ करें जिससे हमें ये कपड़ा भी साफ़ ना करना पड़े और हमारी गैस का ऑयल भी साफ़ हो जाए। तो उसके लिए आप ले लीजिए कोई भी ग्रॉसरी बैग और उसके इस तरह से टुकड़े कट करके ना खूब सारे इकट्ठे करके रख लीजिए। और उसके बाद जब भी आपकी गैस गंदी हो जाए या फिर उस पर ऑयल बहुत ज़्यादा गिर गया है तो आप इस तरह से इस ग्रॉसरी बैग से पोंछ कर और इसे फेंक दीजिए। देखिए कितना, जितना भी ऑयल था वो सारा इसने सोख लिया है। उसके बाद जो भी थोड़ी बहुत गंदगी बची है तो आप दूसरा इसका पार्ट ले लीजिए टुकड़ा ग्रॉसरी बैग का और उससे फिर से पोंछ दीजिए। इससे ये होगा कि आपको ना तो जो कपड़ा हमारा किस किचन का है वो धोना पड़ेगा और ना ही हमारा मतलब साबुन वेस्ट होगा, ना टाइम वेस्ट होगा। इस तरह से ग्रॉसरी बैग बेकार समझ कर हम लोग जो फेंक देते हैं उनका रीयूज़ कीजिए। मैं तो इस तरह से ग्रॉसरी बैग्स के ना खूब सारे टुकड़े कट के कट करके इकट्ठे कर लेती हूँ। जब भी मुझे ज़रूरत लगती है तो मैं इससे अपनी जहाँ पे भी मुझे चिकनाई वगैरह या फिर कोई भी चीज़ गिर जाती है तो उसे धो, धोने से बच जाते हैं हम और उसे साफ़ करके हम फेंक देते हैं। तो है ना कमाल की टिप, इस तरह ग्रॉसरी बैग को फेंकने से पहले एक बार रीयूज़ कर लें तो क्या बिगड़ता है। इसमें कोई हमारा टाइम या एफर्ट तो लगता नहीं, हमारा ऑलमोस्ट टाइम भी बचता है और पैसा भी बचता है, क्योंकि हम अपने किचन टॉवल को धोएंगे तो उसमें भी तो हमारा टाइम और साबुन दोनों चीज़ वेस्ट होंगी। तो चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। नेक्स्ट स्टेप है मेरी बर्तन से रिलेटेड। जब भी हम बच्चों के लंच बॉक्स वगैरह धोते हैं ना तो नॉर्मली हम लोग इस तरह साबुन से लगाकर बच्चों का लंच बॉक्स धो देते हैं। तो लंच बॉक्स को धोते समय ना आपको इस तरह के जो लंच बॉक्सेज होते हैं इनमें या तो आप लिड को रोज़ निकालिए, अगर नहीं निकालते हैं तो कोई भी नुकीली चीज़ लेकर उसको राउंड राउंड पूरे में एक बार ज़रूर घुमा दीजिए, ठीक है। लेकिन मैं तो लिड को निकाल कर धोऊंगी, क्योंकि जिस दिन हम लिक्विड चीज़ रखते हैं ना बच्चों के साथ तो वो लिड के अंदर ज़रूर चली जाती है। और अभी गर्मियों का टाइम है, गर्मियों के टाइम में ना कोई भी चीज़ अगर इसके अंदर चली गई है, दोबारा हम इसी के अंदर खाना रख देंगे तो वो सड़न पैदा हो जाती है, जिससे कि हमारे बच्चों के लिए बिल्कुल भी सेहत के लिए अच्छा नहीं है। तो इसको ना जब भी आप कोई भी चीज़ लिक्विड रख रहे हैं तो लिड को डेली क्लीन करना चाहिए।
गर्मियों में, स्पेशली गर्मियों में। तो देखिए मैं इस तरह स्क्रबर से आपको साफ़ करके दिखाती हूँ कितनी सारी जो ऑयल था सब्जी का और जो भी मसाला था ना वो सारा इसके अंदर चला जाता है। अगर हम इसे अभी ऐसे ही नॉर्मली साफ़ करके रख देते ना तो ये बच्चों के लिए बिल्कुल भी सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है। तो ये छोटी सी टिप है लेकिन बहुत काम की है। जब भी आप बच्चों के लंच बॉक्स धो रहे हैं तो गर्मियों में स्पेशली लिड को ज़रूर साफ़ कीजिए। तो आई होप आपको मेरी ये टिप भी ज़रूर पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी कौन सी टिप सबसे ज़्यादा अच्छी लग रही है। साथ ही साथ ये भी बताइएगा कि आप मेरी वीडियो किस गांव या किस शहर से देख रहे हैं, ताकि मैं आपको थैंक्स कर सकूं। तो देखिए हमने लंच बॉक्स धोकर उठाकर रख दिए हैं। तो इसमें मैंने ड्राई रखा था इसलिए मैंने उसकी लिड नहीं निकाली है, लेकिन इसमें मैंने सब्जी रखी थी इसीलिए इसकी लिड निकाल कर अब मैं इसे सूखने के लिए अलग रख दूँगी। तो चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। नेक्स्ट टिप है मेरी प्याज से रिलेटेड। जब भी हमें ढेरों प्याज काटनी होती है ना तो मतलब सोच के ही डर लगने लगता है कि इतना ज़्यादा टाइम लगेगा, आंसू निकलेंगे, बहुत सारी प्रॉब्लम होगी। तो ये मेरी पहली टिप है सलाद के लिए। कई बार बच्चों को हो या बड़ों को हो, सलाद के ना परफेक्ट शेप कटना कट करना बिल्कुल नहीं आता है। तो उसके लिए यहाँ पर सिंपल सी ट्रिक बता रही हूँ मैं आपको। आप कोई भी फोक ले लीजिए, बड़े साइज़ का या छोटे साइज़ का, कोई भी ले लीजिए, उससे ना आप इसमें निशान लगा लीजिए, ठीक है। उसके बाद जब आप इस तरह से प्याज को कट करेंगे ना तो एकदम परफेक्ट गोल गोल पतली पतली स्लाइसेस कट कर तैयार हो जाएंगी। तो ये चीज़ आप बड़े भी कर सकते हैं, बच्चे भी कर सकते हैं, जिनको भी मतलब प्याज काटने में प्रॉब्लम होती है, जिनके गोल स्लाइसेस नहीं कटते हैं, तो उनके लिए ये ट्रिप बहुत काम की है। तो देखिए मैं पूरी प्याज को इसी तरीके से कट कर लूँगी। तो इस तरह से कट करने से ना हमारी पूरी प्याज के स्लाइसेस कट जाते हैं और जो नीचे का बॉटम बचता है तो उसको मैं रूट वाला जो पार्ट होता है ना उसको मैं खाने में कभी नहीं डालती हूँ, और जो नीचे वाला एक्स्ट्रा बचा है उसके मैं सब्जी के लिए कट कर लूँगी। तो मेरा हमेशा यही रहता है, मैं जब भी सैलड काटती हूँ ना तो जो नीचे वाला पार्ट होता है उसको मैं सब्जी के लिए कर लेती हूँ और रूट वाला पार्ट फेंक देती हूँ। तो इसी तरह से जब भी आपको सलाद में टमाटर काटना हो या प्याज काटना हो, जो भी काटना हो ना, तो इसी तरीके से काटना चाहिए। अब सेकंड टिप, जब हमें ढेरों प्याज मोटी मोटी कट करनी है ना तो आप कोई भी ग्लास ले लीजिए पैनी किनारी का, और उससे आप इस तरीके से जब काटेंगे ना तो बहुत ईजिली बहुत जल्दी ढेरों प्याज आप काट पाएंगे। क्योंकि इस तरह जो मोटी मोटी सब्जी के लिए प्याज काटनी होती है उसमें भी काफ़ी टाइम लग जाता है अगर हम नॉर्मली चाकू वगैरह से काटें, और हाथ कटने का भी डर रहता है, तो इससे हाथ भी नहीं कटेगा और आपकी जो प्याज है वो भी दो मिनट में कट कर तैयार हो जाएगी। तो ये सिंपल सिंपल सी ट्रिक्स होती हैं लेकिन बहुत काम की होती हैं, जिनसे हमारा टाइम तो बचता ही है, साथ ही साथ हमारा जो मेहनत है वो भी कम हो जाती है। तो देखिए प्याज को आप जितना चाहें उतना बारीक कर सकते हैं इस तरह से। अगर आपको और बारीक करना है तो आप इसमें दो तीन बार और इसको ग्लास को ऊपर नीचे करते जाइए और आपकी प्याज बिल्कुल बारीक कट कर तैयार हो जाएगी। तो ये हो गई सिंपल सी ट्रिक हमारी प्याज को काटने को लेकर, चाहे प्याज काटना हो या सलाद काटना हो। अब जो मेरी थर्ड टिप है प्याज से रिलेटेड वो है, जब भी हम प्याज को ग्रेट करते हैं ना तो आपने देखा होगा कि ग्रेटर से ना प्याज के जो लेयर्स होती हैं वो अलग अलग भागती रहती हैं। तो प्याज को जब भी आप ग्रेट करें तो पहले तो आप रूट वाला पार्ट जो होता है उसे निकाल दीजिए, और जो ऊपर बॉटम पार्ट होता है ना, टॉप पार्ट, टॉप पार्ट को मत काट कीजिए। उससे क्या होगा कि हम उसे जब पकड़ेंगे ना तो उसकी जो लेयर्स हैं वो निकलेंगी नहीं और आपकी जो प्याज है ना बहुत ईजिली ग्रेट हो पाएगी। तो जब भी आपको प्याज ग्रेट करना हो तो आप नीचे से उसका रूट पार्ट कट करके, लेकिन ऊपर का जो टॉप पार्ट होता है ना उसे मत काटिए, जिससे आपकी प्याज भी वेस्ट नहीं होती है और वो निकल निकल के भी नहीं भगती है। पूरी प्याज को आप ग्रेट कर पाएंगे बहुत ही सिंपल ट्रिक से। तो I hope आपको मेरी ये टिप भी पसंद आई होगी। देखिए हमारी जो प्याज थी वो पूरी ग्रेट हो गई है और इसकी एक भी लेयर कहीं पर भी निकल कर नहीं गई है। तो इसी तरीके से आप अपनी सारी प्याज ग्रेट कर सकते हैं, चाहे फिर वो कितनी ही क्यों ना हो। बहुत सिंपल सिंपल सी ट्रिक्स होती हैं। I hope आपको मेरी ये टिप भी पसंद आई होगी। तो चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं नेक्स्ट टिप की तरफ। मेरी नेक्स्ट टिप है बारिश को लेकर। बारिश में ना मानसून के टाइम में इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कपड़ों के लिए। कपड़े सुखाना बहुत मुश्किल वाला काम हो जाता है, कपड़े सूखने का नाम ही नहीं लेते हैं। और अगर सुखाने की सोचो भी ना तो उनमें मतलब अदलते बदलते रहो फिर भी स्मेल तो रह ही जाती है। तो स्पेशली बच्चों की यूनिफॉर्म को लेकर या फिर बच्चों के कपड़ों को लेकर, क्योंकि बच्चे ना कपड़े इस समय गंदे भी बहुत ज़्यादा करते हैं और गीले भी बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। तो इस तरह से इन इन मोटे मोटे कपड़ों को सुखाने के लिए ना एक बहुत सिंपल सी ट्रिक बता रही हूँ मैं आपको, जिससे कि आप ना अपने बच्चों के ढेरों कपड़े, बच्चे हों या बड़े हों, स्पेशली अंडरगारमेंट्स जो होते हैं उनको सुखाना तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। बाकी कपड़े तो आप बदलते बदलते बहुत सारे निकाल लेंगे, लेकिन अंडरगारमेंट्स तो लिमिटेड ही होते हैं सबके पास। एक होंगे, दो होंगे, तीन होंगे या चार होंगे, मैक्सिमम चार होंगे बस, इससे ज़्यादा नहीं होते। और अंडरगारमेंट्स में ऊपर जो लास्टिक होती है ना उसको सुखाना सबसे ज़्यादा मुश्किल है। तो देखिए मैं आपको मोटा सा अपने बेटे का शॉर्ट गीला कर कर और उसे सुखा कर दिखाऊंगी कि बहुत ही चुटकियों में आपका ये कपड़ा सूख कर तैयार हो जाएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पर उसको गीला कर लिया। अब इसकी जो लास्टिक वाला पार्ट है ना इसे भी मैं गीला करूँगी ताकि आपको यकीन हो कि ये जो ट्रिक है बहुत अच्छे से काम करती है। तो देख सकते हैं आप हमारा ये पूरा गीला हो गया। तो चलिए अब इसे सुखा लेते हैं। तो यहाँ पर हमने ली है कढ़ाई और गैस को कर देंगे ऑन, और जो हमारी कढ़ाई है ना इसको हम अपनी गैस पर उल्टा करके रख देंगे। उल्टा करके रखने के बाद जो भी आपकी कढ़ाई है ना तो पहले उसे आप गीले सूखे कपड़े से एक बार साफ़ कर लीजिए ताकि आपके धुले हुए कपड़े गंदे ना हों। तो इस तरह की मेरी कढ़ाई बिल्कुल साफ़ है, बिल्कुल गंदी नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने एक बार इसको कपड़े से साफ़ कर लिया है जिससे कि मेरे धुले हुए कपड़े गंदे ना हों। तो जैसे ही हल्की सी हमारी कढ़ाई गर्म होगी, अपने इस कपड़े को आप गीला जो भी कपड़ा आप इसके ऊपर रख दीजिए, बिल्कुल सिम गैस पे रख दीजिए। आप देखेंगे पाँच मिनट में ही आपके जो अंडरगारमेंट्स हैं या फिर जो भी कपड़ा ज़रूरी है सुखाना है उसको आप चुटकियों में सुखा पाएंगे। और जैसे दिखते हैं ना आप, जैसे आप रखेंगे ना तो इसमें से भाप उठना शुरू हो जाती है। भाप उठने का मतलब यह है कि हमारा जो कपड़े में से भाप उठ रही है इसमें it means हमारे कपड़े का पानी सूख रहा है। तो है ना कमाल की टिप। I hope आपको मेरी सभी टिप्स पसंद आई होंगी। टिप्स अगर पसंद आई हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ मुझे कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा कि आपको मेरी सबसे ज़्यादा कौन सी टिप अच्छी लगी है। तो देख सकते हैं हमारा ये पूरा जो शॉर्ट है ऑलमोस्ट सूख चुका है। तो छोटी सी टिप है लेकिन बहुत काम की है। अगर इमरजेंसी हो तो इस टिप को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए ऐसी अमेजिंग टिप्स और ट्रिक्स के साथ मैं मिलूंगी आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।